देखिए, कल की क्लास मैंने आप लोगों को बता दिया बता दिया था पेंट में होम टे, होम टैब के अंदर सारे टूल्स के बारे में। और मैंने, और आज हम सीखेंगे फाइल मेन्यू और इसके बाद यहाँ पे सीखेंगे हम व्यू मेन्यू, ये व्यू टैब, ठीक है। तो अभी यहाँ पे कल की क्लास का क्वेश्चन है कि फाइल का यहाँ पे जो फिल ऑप्शन है यूज कैसे करते हैं, तो मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। जैसे मैंने यहाँ पे एक शेप लिया, ठीक है, ब्लैक कलर में, और यहाँ से मैंने इसके अंदर एक कलर फिल कर दिया इस तरीके से। तो इसे हम बोलते हैं सॉलिड कलर, ठीक है। जो यहाँ पे ये ऑप्शन दिया हुआ है फिल, इसका यूज कब करते हैं, जब हम शेप क्रिएट करते हैं। जैसे मैंने दोबारा से ब्लैक कलर कर दिया और यहाँ पे मैंने दोबारा से एक और शेप बनाया, ठीक है। जब हम शेप बनाते हैं ना, उसी समय इस ये ऑप्शन आपका शो करेगा, ठीक है। अगर बनाने के बाद कोई कलर कर देते हो तो फिर आपका ये शो नहीं करेगा। तो शेप बनाने के बाद फिर आपको यहाँ पे देखना पड़ता है कि कलर आपको कैसा चाहिए। जैसे ये जो कलर है हमारा, इसे बोलते हैं सॉलिड कलर। आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ये है हमारा सॉलिड कलर। जैसे यहाँ पे मैंने क्या कर दिया, कैरी ऑन कर दिया, सपोज कैरी ऑन पे क्लिक कर दिया। अब मैं इसमें कलर डालता हूँ रेड, तो ये कुछ इस तरीके से आएगा कलर कैरी ऑन करने के बाद। अब कभी भी, अब यहाँ से हमने फिल चेंज कर दिया, अब कभी भी कोई भी आप शेप बनाओगे ना यहाँ पर और इसमें कलर फिल करोगे, देखो कोई भी कलर डालूँ तो कैरी ऑन में ही आएगा। आप चाहते हो कि दोबारा से हम हमें ऐसा ही चाहिए सेम एग्जैक्ट, तो क्या करेंगे दोबारा से, तो मैं थोड़ा सा अंडू कर देता हूँ यहाँ पर और एक और शेप बना लिया यहाँ पर। तो शेप बनाने के बाद फिर आपको फील में जा करके आपको क्या करना पड़ेगा, सॉलिड, क्योंकि ये हमारा सॉलिड कलर है। तो बाय डिफ़ॉल्ट पहले से हमारा सॉलिड होता है, तो मैंने इस पर क्लिक कर दिया और यहाँ पे कलर टूल लेकर के और मैंने इसमें कलर फिल कर दिया। तो आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पे ये सॉलिड हो गया हमारा। तो उसी तरीके से जब हम यहाँ पे कोई भी शेप बनाते हैं तो यहाँ पर क्रेयॉन के अलावा और भी पाँच छः ऑप्शंस दिए हुए हैं, जैसे मार्कर, ऑयल, ठीक है, ऑयल टाइप का कलर आएगा इसके अंदर, वाटर कलर। तो अगर आपको चाहिए होगा तो यहाँ पे क्या करोगे, शेप बनाने के बाद फिर आपको यहाँ पे चेंज करना पड़ता है। और ये हो गया आपका फिल कलर, फिल मतलब कि अंदर जो कलर आता है हमारा। और ये जो आउटलाइन दिया हुआ है ये होता है आउटलाइन। अगर आउटलाइन में आपको चेंजिंग करना होगा तो आप यहाँ पे क्लिक करके और यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। दोनों में सेम ऑप्शन है, क्रेयॉन, मार्कर, ऑयल, इसमें भी वही सेम ऑप्शन है, ये देखिए, ठीक है, क्रेयॉन, मार्कर और ऑयल। तो जैसे भी आपको चाहिए होगा अपना कर सकते हैं। तो मैंने कल की क्लास का जो दो डाउट था मैंने क्लियर करा दिया। तो कभी भी जब भी क्लास स्टार्ट होगी ना, तो जो लास्ट क्लास में जो मैंने पिछली क्लास में करा रखा है आप लोगों को, अगर कुछ डाउट वगैरह होगा तो आप मेरे से पूछ सकते हैं। तो मैं यहाँ पे सभी को इरेज कर देता हूँ, यहाँ से सिलेक्ट ऑल, और यहाँ पे इसी में जा कर के डिलीट। ऐसे मैं कीबोर्ड शॉर्टकट की यूज़ कर सकता हूँ, लेकिन मैं अभी आपको थोड़ा माउस से बता रहा हूँ ताकि आप लोग और भी अच्छे से क्लियर हो जाए। यहाँ पे दिया है फाइल। कल मैंने आप लोगों को बताया था होम टैब का पूरा कंप्लीट इन्फॉर्मेशन और फाइल के अंदर ये इसमें से कुछ ऑप्शन बता दिया था। तो आज मैं आपको एक बार फाइल दोबारा से कंप्लीट करा देता हूँ ताकि जो भी डाउट होगा वो क्लियर हो जाएगा आपका। और आज हम सीखेंगे ये हमारे पास ये सारी चीज़ें, मतलब पेंट के अंदर जितने भी ऑप्शन से बचा हुआ है वो सब सीखेंगे आज। आधा हो गया, आधा आज कंप्लीट हो जाएगा पूरा। तो देखिए फाइल में यहाँ पे ये जो ऑप्शंस है इनका यूज करने से पहले हमें यहाँ पे कुछ काम करना पड़ता है। तो मैं दोबारा से अंडू कर देता हूँ, जो हमने काम किया था ये वापस आ गया। तो यहाँ पे काम करने के बाद हमने पहले क्या किया था, एक नया पेज लिया था और इस पर हमने काम कर लिया। तो जब भी एक नया पेज लेकर के कोई भी काम करते हैं तो फाइल को सेव करने के लिए क्या करते हैं, फाइल पे क्लिक करके और यहाँ पे लिखा हुआ है सेव का ऑप्शन, इस पर क्लिक कर देंगे। सेव पे क्लिक करने के बाद ये दिया है कंप्यूटर का लोकेशंस कि आपको कंप्यूटर में कहाँ पे सेव करना है। जब भी हम सेव करते हैं ना फाइल तो हमें चेक करना पड़ता है कि हमें अपनी फाइल को कहाँ सेव करना है, जैसे डॉक्यूमेंट में, डाउनलोड में, म्यूजिक में, पिक्चर में, तो जहाँ भी सेव करना है। जैसे मान लीजिए क्या है, फ़ोटो है हमारा, तो पिक्चर पे क्लिक कर दिया और यहाँ पे लिखा हुआ है फाइल नेम, तो यहाँ पे क्लिक करके जो भी आपको नाम देना है दे सकते। तो मैंने यहाँ पे दे दिया जैसे ड्राइंग और यहाँ पे सेव का बटन है, मैंने इस पर क्लिक कर दिया, ठीक है। तो ये सेव हो चुका है हमारा। यहाँ पे आपको टाइटल बार में दिखा देगा नाम, ये देखिए ना ड्राइंग नाम से यहाँ पे दिखा रहा है। कोई भी काम करने के बाद अगर हमें एक नया पेज चाहिए, एक नया काम करने के लिए, ठीक है, हमें कोई दूसरा काम करना है, तो यहाँ फाइल पे क्लिक करके और न्यू पे क्लिक कर देंगे, तो यहाँ पे हमारे पास एक नया पेज आ गया, ठीक है। और हम चाहते हैं कि मान लीजिए दूसरे दूसरे दिन आ करके हमने पेंट ओपन किया दूसरे दिन, और हमें पुरानी फाइल को ओपन करना है जो हमने काम करके सेव किया हुआ है, तो फाइल पे क्लिक करके यहाँ पे ओपन का बटन है, इस पर क्लिक करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे दिया हुआ है ये किस नाम से आपका फाइल कहाँ पे सेव है, हमने कहाँ पे सेव किया था, पिक्चर में, तो मैंने पिक्चर पे क्लिक कर दिया, तो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे पिक्चर ओपन है पहले से। और यहाँ पर जो भी देखिए ये हमारी कल की फ़ाइल है और ये हमने अभी सेव किया है। तो मान लीजिए हमें कल की फ़ाइल ओपन करना है तो इस पर क्लिक कर देंगे, और आज की फ़ाइल ओपन करना है तो अपनी फ़ाइल पे क्लिक करके और यहाँ पे ओपन पे क्लिक कर देंगे, तो ये हमारी फ़ाइल ओपन हो गई। तो आपको समझ में आ गया होगा न्यू, ओपन और सेव। देखिए सेव एज क्या होता है मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे यहाँ पे ये जो हमने काम किया हुआ है, हम चाहते हैं कि इसी फाइल में कुछ चेंज करके, ठीक है, हमेशा याद रखना जो फाइल कंप्यूटर में पहले से सेव होती है तो उसे दोबारा ओपन करके अगर हम उसमें हम कुछ चेंज करने के बाद और हमें अलग से सेव करना है, जो ये फाइल है ये जो हमारे सामने है इसमें कुछ भी चेंज नहीं होना चाहिए क्योंकि हमारी पहले ही वाली फाइल है, तो हम इसी में चेंज करके हमें अलग नाम से सेव करना हो तो क्या करते हैं, सेव एज। तो दोनों में डिफरेंस यही होता है कि एक नए फाइल के लिए क्या करते हैं, सेव पे क्लिक करते हैं और पुरानी फाइल में चेंज करके और दूसरे नाम से करना हो तो सेव एज करते हैं। तो मैं पहले यहाँ पे कुछ चेंज कर लेता हूँ। मैंने यहाँ पे दे दिया इसमें स्काई ब्लू और यहाँ पे दे दिया मैंने जैसे येलो, ठीक है।
अब मैं चाहता हूँ इसको अलग सेव करने के लिए, मैंने फाइल पे क्लिक किया, ठीक है। और देखिए अगर मैं यहाँ पे सेव पे क्लिक कर दूंगा ना तो क्या होगा कि जो हमारी पहले वाली फाइल है वो हट जाएगी और जो हमने चेंज किया हुआ है ये हमारा सेव हो जाएगा। अगर मैं सेव पे क्लिक करता हूँ तो, तो हमें क्या करना है, अलग नाम से सेव करना है। तो यहाँ पे मैंने सेव एज पे क्लिक कर दिया और सेम वही प्रोसेसिंग है कि कहाँ पे सेव करना है। तो यहाँ पे ले लिया जैसे मैंने पिक्चर और यहाँ पे आपको फाइल का नाम देना है। तो ड्राइंग नाम से ऑलरेडी हमने सेव किया हुआ है, यहाँ कर दिया हमने ड्राइंग टू, ठीक है। जो भी आपको नाम देना दे सकते हैं। और मैंने यहाँ पे कर दिया सेव। तो आप यहाँ पे आपको दिखा देगा टाइटल बार में किस नाम से आपने फाइल सेव किया है। और अब मैं आपको दिखाता हूँ दोनों फाइलें हमारे पास, पहले वाले भी और ये हमारी जो अभी हमने चेंज किया ये भी। तो देखने के लिए क्या करेंगे, फाइल में जा करके और ओपन पे क्लिक करेंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारा ड्राइंग जो अभी हमने सेव किया था और ये हमने जो सेव एज किया हुआ है, ठीक है, ड्राइंग टू के नाम से। देखो हमारी पहले वाली फाइल वैसी के वैसे ही है, हमने उसी फाइल में चेंज किया कलर वगैरह और हमने दूसरे नाम से सेव किया। तो क्या करना पड़ता है, सेव एज। तो ये हमारा क्या है, सेव एज वाला है, ठीक है, ये हमारी पहले वाली फाइल है। तो इसे मैं क्लोज, क्लोज कर देता हूँ, ठीक है। तो आपको new open save save as समझ में आ गया होगा। और अगर किसी को डाउट वगैरह होगा तो मैं अनम्यूट करने के बाद मैं आपसे लोगों से पूछूंगा भी। ये दिया है प्रिंट का ऑप्शन। प्रिंट में क्या होता है, जब भी हम कोई काम करते हैं, मैं यहाँ पे कोई कलर फिल कर देता हूँ इसमें पूरे पेज में, ये देखिए पूरे पेज में कलर फिल कर दिया। तो जब भी हम, अ, पेंट में काम करते हैं या किसी भी चीज़ में काम करते हैं, आगे भी जो हम सीखेंगे, तो, अ, मान लीजिए कुछ भी हमें प्रिंट करना हो जो हमने काम किया हुआ है, ठीक है, इसे हमें एक पेज पे प्रिंट करना है प्रिंटर से, हमारे कंप्यूटर से मान लेते हैं प्रिंटर अटैच है, तो प्रिंट करने का तरीका क्या होता है, आपको फाइल पे क्लिक करना है, ठीक है, और यहाँ पे एक ऑप्शन दिया प्रिंट का, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद हमेशा याद रखना हमें प्रिंटर्स को सिलेक्ट करना पड़ता है। मान लेते हैं कि हमारे कंप्यूटर से दो प्रिंटर अटैच है, एक कलर है, मान लेते हैं ये कलर है और ये नीचे वाला क्या है, ब्लैक एंड वाइट है। जो भी ये प्रिंटर आप अपने कंप्यूटर से अटैच करेंगे उसका मॉडल नंबर आपको यहाँ पे दिखा देगा, ठीक है। यहाँ पे कुछ चैट आ रहे हैं, देख लेता हूँ। हेलो सर, और क्लास के समय हेलो मत बोलो, ठीक है। तो मान लेते हैं ये कलर है और ये क्या है आपका ब्लैक एंड वाइट है। तो प्रिंटर से प्रिंट करते समय हमें यहाँ पे प्रिंटर सेलेक्ट करना पड़ता है। मान लेते हैं हमें कलर प्रिंट करना है सपोज कलर वाले प्रिंटर से, और क्लिक किस पे है, ब्लैक एंड वाइट पे। तो अगर हम इसको दे, अगर इसको दे, ध्यान नहीं देते हैं तो क्या होगा, जब यहाँ से हम प्रिंट करेंगे ना तो हमारा ब्लैक एंड वाइट प्रिंट होगा। तो हमेशा याद रखना जब भी हम प्रिंट करते हैं तो क्या करते हैं, सिंपल सा है, यहाँ पे प्रिंट पे क्लिक करेंगे और यहाँ से हम प्रिंटर सेलेक्ट करेंगे। तो मैंने यहाँ पे जैसे मान लीजिए कलर है तो मैंने इस पर क्लिक कर दिया। इसके बाद आपका नंबर ऑफ़ कॉपी, कितने कॉपी चाहिए आपको, तो यहाँ पे दे दिया। मान लीजिए मैं चाहता हूँ कि इस वाले पेज की मुझे तीन कॉपी प्रिंट करनी है, तो यहाँ पर टाइप कर दिया थ्री और लास्ट में दिया हुआ प्रिंट। तो जैसे ही प्रिंट पे क्लिक करूँगा तो जो भी हमारा प्रिंटर कंप्यूटर से अटैच होगा उससे हमारा प्रिंट होकर आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए कभी भी हम जब कोई भी काम करते हैं कंप्यूटर के अंदर तो हमें ये नहीं पता होता कि अगर हम इसको प्रिंट करेंगे तो ये पेपर पे कैसा प्रिंट होके आएगा।
हमें तो ये तो नहीं पता है, जब हम प्रिंट करेंगे तब हमें पता चलेगा कि हाँ कैसा प्रिंट होके आया है। लेकिन कभी भी क्या होता है कि कंप्यूटर के अंदर जब हम प्रिंट करते हैं ना, तो प्रिंट करने से पहले हम चेक कर सकते हैं कि ये जो हमारा हमने जो काम किया हुआ है ये प्रिंट होगा कैसे आएगा, ठीक है, कैसा प्रिंट होगा हमारा। तो उसे देखने के लिए क्या करते हैं, फाइल पे क्लिक करके नीचे एक ऑप्शन दिया है प्रिंट का, इसी के जस्ट सामने यहाँ पे एक ऑप्शन दिया है प्रिंट प्रीव्यू, यहाँ पे लिखा भी है इसका नाम प्रिंट प्रीव्यू। प्रीव्यू मतलब पहले देखना, तो मैंने इस पर क्लिक कर दिया। तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि ये हमारा ऐसा प्रिंट होके आएगा। तो जैसा यहाँ पे आपको दिख रहा है ना, हमेशा याद रखना जब भी हम कंप्यूटर में काम करते हैं तो प्रिंट करने से पहले हम क्या चेक करते हैं, प्रिंट प्रीव्यू। और प्रिंट प्रीव्यू में जैसा हमारा दिखा रहा है सेम वैसा ही हमारा पेपर प्रिंट होके आएगा प्रिंटर से, ठीक है। <clears throat> तो मैं इसे कैंसिल कर देता हूँ। अब देखिए जैसे हमने इस वाले पेज पर हमने पूरे पेज में काम किया हुआ है, कहीं भी हमने स्पेस नहीं दिया है। जबकि यहाँ पे हम जो देख रहे हैं प्रिंट प्रीव्यू, तो इसमें क्या है, साइड से गैपिंग आ रही है। यहाँ पे देखिए साइड से गैपिंग है, है ना। तो इसे हम बोलते हैं मार्जिन। जिस तरीके से आप कोई भी बुक ओपन करते हैं, रीड करते हैं, या फिर कोई भी कॉपी में आप कुछ भी नोट करते हैं, तो आपने देखा होगा कि कभी भी हम जो हमारा पेज है तो हम कोने से काम नहीं करते, वहाँ पे थोड़ा सा स्पेस होता है। तो जो गैपिंग होती है उसे हम क्या बोलते हैं, मार्जिन। तो ठीक उसी तरीके से कंप्यूटर के अंदर मार्जिन पहले से लगा होता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैं यहाँ पे, मैंने यहाँ पे अपने पेज में कहीं भी मार्जिन नहीं दिया है, लेकिन जब मैं इसका प्रिंट व्यू चेक कर रहा हूँ कि ये हमारा कैसा प्रिंट होगा, तो यहाँ पे हमें मार्जिन दिखा रहा है। तो इस वाले मार्जिन को अपने अकॉर्डिंग हम चाहते हैं हमें कुछ कम करना हो, ज़्यादा करना हो मार्जिन, तो अपने अकॉर्डिंग हम सेट कर सकते हैं मार्जिन। तो उसके लिए हमारे पास एक ऑप्शन है, फाइल पे क्लिक करके प्रिंट के जस्ट सामने ये जो हमारा प्रिंट व्यू है ना, इसी के ऊपर एक ऑप्शन दिया हुआ है पेज सेटअप। तो जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा तो आपको यहाँ पे देखिए सबसे पहले क्या करना पड़ता है, साइज। पेज सेटअप में क्या होता है कि हम प्रिंट की सेटिंग करते हैं। तो यहाँ पे दिया है साइज, तो हम यहाँ लेते हैं पेपर साइज। तो एक 90% जो भी हम कंप्यूटर पे काम करते हैं ज़्यादातर ए फोर साइज पे प्रिंट होता है हमारा। जो एक ऑफिशियल को जो भी हम काम करते हैं या हमें भी कोई काम करना पड़ता है कंप्यूटर पे, तो ज़्यादातर किस पे प्रिंट करते हैं, ए फोर। आप कहीं बाहर से कोई भी प्रिंटर से प्रिंट करवाते हो या फोटो कॉपी करवाते हो तो पेपर का जो साइज होता है ना वो कौन सा होता है, ए फोर। तो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है ए फोर। और ये दिया हुआ है मार्जिन, मार्जिन हमारा इंच में दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं लेफ्ट राइट टॉप बॉटम, ये चारों कोना है यहाँ पर। तो यहाँ पर मैंने कर दिया 0.5, ठीक है, 0.5 हाफ इंच है हमारा, तो मैंने यहाँ पे 1 कर दिया लेफ्ट में। जहाँ भी आपको बढ़ाना है आप यहाँ इंक्रीज कर सकते हैं, 1 इंच 2 इंच जितना आप चाहते हैं। तो मैंने सबको 1 कर दिया, ठीक है। और ये जो चीज़ें हैं यहाँ पर ओरिएंटल, ठीक है, पोर्ट्रेट, लैंडस्केप, तो आगे मैं आपको पेज पे काम कराऊंगा ना एम एस वर्ड वगैरह में, तो आपको इसको बताऊंगा कि पोर्ट्रेट क्या होता है, लैंडस्केप क्या होता है, तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। तो फिलहाल अभी आपको यहाँ पे क्या समझना है कि पेज सेटिंग में पेपर साइज और मार्जिन, तो मैंने यहाँ पे 1 इंच कर दिया हाफ इंच की जगह, और लास्ट में क्या करना है, ओके।
ठीक है। तो यहाँ पे आपको नहीं दिखाएगा कि हमने कितना मार्जिन इंक्रीज किया है। जब इसका प्रिंट व्यू चेक करेंगे ना तो यहाँ पे आपको दिखा देगा, ये देखिए, तो यहाँ पे मार्जिन हमारा बढ़ चुका है। तो इसे मैं क्लोज कर देता हूँ। इसके बाद फाइल पे क्लिक करके नीचे ये लिखा हुआ है फ्रॉम स्कैनर, ठीक है, या कैमरा। जब आप अपने कंप्यूटर से कोई कैमरा लगाते हैं, कोई डिजिटल कैमरा या फिर स्कैनर वगैरह, तो डायरेक्ट स्कैन करने के लिए होता है ये, ठीक है। तो ये डिसेबल है अभी हमारा। ये है सेंड अन ईमेल, तो ये होता है हमारा जैसे जो भी हम ड्राइंग काम करते हैं पेंट के अंदर, डायरेक्ट किसी को ईमेल करने के लिए। तो ये सब मैं आपको नेट नेट जब चलेगा इंटरनेट तो उसके बारे में बताऊंगा मैं आपको। तो जो भी अब हमें प्रैक्टिकल करना है वो हमें यहाँ ये सीखना है। ये लिखा हुआ है सेट एज डेस्कटॉप बैकग्राउंड। देखिए ये क्या होता है, आप जब कंप्यूटर ऑन करते हैं, देखिए यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, ये हमारा डेस्कटॉप एरिया है। देखिए ये हमारा डेस्कटॉप पे कौन सा पिक है आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये हमारा मैंने वॉलपेपर लगा रखा है। तो जो पेंट के अंदर ऑप्शन है हमारा, यहाँ पर, यहाँ पर ये जो दिया हुआ है फाइल के अंदर, ठीक है, सेट ए डेस्कटॉप बैकग्राउंड। तो जैसे ही जो भी आप, जो भी आप यहाँ, आप यहाँ पे काम करते हैं, तो काम करने के बाद पहले आपको फाइल को सेव करना है। और जब आप इस पर क्लिक कर देंगे ना, यहाँ पे भी तीन ऑप्शन दिए हुए हैं। फिल का मतलब हो गया पूरे पेज में, पूरे स्क्रीन पर। और अगर आपको सेंटर में दिखाना है सेंटर में कर दीजिए, तो मैंने सेंटर पे क्लिक कर दिया। या आपको यहाँ से यूज नहीं करना है ना, तो सीधा आप इस पर क्लिक कर दीजिए, सेट एज डेस्कटॉप बैकग्राउंड। तो जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा तो जो हमने यहाँ पर ड्राइंग बना रखा है, ये हमारा एक वॉलपेपर बन गया कंप्यूटर का हमारा। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे आप दे सकते हैं, ये देखिए यहाँ पे स्क्रीन मैं आपको अभी शेयर कर देता हूँ स्क्रीन, क्योंकि इसमें थोड़ा सा स्क्रीन शेयर करना पड़ता है। ये देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे डिस्प्ले पे कौन सा ड्राइंग आ गया जो हमने पेंट में काम किया हुआ था, ठीक है। तो सेटेड डेस्कटॉप बैकग्राउंड का काम क्या होता है कि जो भी आपने पेंट में काम किया हुआ है उसे एज ए वॉलपेपर में सेट करना। और अगर आपको चेंज करना होगा तो यहीं पर राइट क्लिक करके एक ऑप्शन आएगा पर्सनलाइज का, जिसके पास विंडो टेन है, ठीक है। यहाँ पर ये दिया हुआ है हमारा वॉलपेपर, जो भी सेट करना आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो मैं इस बार मैं दूसरा लगा देता हूँ, मैंने ये लगा दिया और यहाँ से कर दिया क्लोज। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा वॉलपेपर चेंज हो गया। तो दोबारा से मैं आ जाता हूँ पेंट में। तो आपको समझ में आ गया होगा कि सेटेड डेस्कटॉप बैकग्राउंड क्या होता है, प्रॉपर्टीज क्या होता है। देखिए जैसे मैंने यहाँ पे एक नया पेज लिया, ये एक नया पेज है हमारा, ठीक है, एक नया पेज आ गया। और ये जो हमारा ड्राइंग एरिया है जिस पे हम काम करते हैं, ये इसकी विड्थ पूरे डिस्प्ले में है, पूरे डिस्प्ले में विड्थ भी पूरा आ रहा है आपका पूरे स्क्रीन पर और हाइट भी पूरे स्क्रीन पर है। मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर मुझे ना एक छोटा सा काम करना है। सपोज मुझे इस पेज का साइज जो हमारा ड्राइंग एरिया है इसकी विड्थ और हाइट कम करनी है, मुझे सिर्फ इतने एरिया में काम करना है सपोज। तो फाइल पे क्लिक करके नीचे एक ऑप्शन दिया प्रॉपर्टीज, इस पर आपको क्लिक कर देना है। देखिए आप कंप्यूटर सीख रहे हैं ना, तो मैं आपको बता दूं कंप्यूटर के अंदर पेंट, notepad, वर्डपैड, आगे जितने भी ऑप्शंस हम सीखेंगे, जितने भी जो भी हम सॉफ्टवेयर सीखेंगे, आपको ध्यान देना क्या आ, इसके ऑप्शंस पे। जैसे मैंने आपको इसके बारे में बताया, यहाँ से न्यूज़ लेकर के प्रिंटर तक, प्रिंट तक। तो जब आगे हम notepad या वर्डपैड या एम एस वर्ड सीखेंगे तो उसके अंदर आपको ये ऑप्शन आपको दोबारा मिलेगा। तो यहाँ पे आपको समझ में आ गया तो समझो कि वहाँ भी आपको समझ में आ गया। तो ये चीज़ याद रखना कि जो भी आपका यूज़ सीखते हो आप, तो उसका नाम आपको पता होना चाहिए और उसका यूज पता होना चाहिए, चाहे वो आपका एम एस वर्ड के अंदर हो या पेंट के अंदर हो, सब जगह सेम ही काम हो, काम होता है। तो मैं आपको बता रहा था कि अभी प्रॉपर्टीज, तो मैंने इस पर क्लिक कर दिया और देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है विड्थ और ये दिया हुआ है हाइट। तो ये हमारा दिया हुआ है यूनिट, आपको किसमें सेट करना है, इंच में, सेंटीमीटर में या पिक्सल्स में। तो इंच में ही छोड़ देते हैं हम, जैसे दे दिया मुझे सिक्स इंच चौड़ाई और फाइव इंच लंबाई चाहिए मुझे, ये देखिए, और यहाँ पे कर दिया मैंने ओके। तो आप यहाँ पे दे सकते हैं हमारा जो ड्राइंग एरिया है उसका क्या हो गया, विड्थ हाइट कम हो गया। तो ये हमारा प्रॉपर्टीज़ का काम होता है कि कभी भी हमें जो हमारा ड्राइंग एरिया है उसकी विड्थ हाइट कम करना हो तो क्या यूज करेंगे, प्रॉपर्टीज। <clears throat> ये दिया अबाउट पेंट। अबाउट पेंट का मैं दोबारा से इसको अंडू कर देता हूँ, ठीक है, पेज को बाहर कर देता हूँ। अबाउट पेंट मतलब पेंट के बारे में है ना। ये जो हमारा पेंट है ये कौन सा है, माइक्रोसॉफ्ट विंडोज, और ये इसका वर्जन लिखा हुआ है, वर्जन ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है ट्वेंटी एच टू, ये वर्जन है, ठीक है। तो ये पेंट से पता चलता है इसके वर्जन से कि ये हमारा पेंट जो है पुराना है या नया है। जिससे किसी के कंप्यूटर में विंडो एक्सपी होता है, आपने सुना होगा, विंडो सेवन है कईयों के, ज़्यादातर विंडो सेवन ही है, और विंडो टेन भी है कईयों के पास। तो उसमें वर्जन अलग अलग होते हैं। तो विंडो टेन में हमारा ये लेटेस्ट वर्जन है, और बाकी ये देखने में थोड़ा सा अलग होता है, और विंडो टेन विंडो सेवन में थोड़ा सा अलग होता है, बाकी सब कुछ ऑप्शन सेम होते हैं। तो ये हमारा क्या होता है अबाउट पेंट, पेंट के बारे में जानना। और लास्ट में क्या दिया हुआ है, एग्जिट। एग्जिट मतलब होता है कि जो भी आप काम करते हैं, काम करने के बाद तो आप क्या करते हैं, इसे मान लीजिए पॉइंट को क्लोज करना हो तो हम यहाँ पर आ, ये ऑप्शन दिया हमारा क्लोज का, आप यहाँ से क्लोज कर सकते हो या फिर आप फाइल में जा कर के एग्जिट कर सकते हो, दोनों ऑप्शन सेम ही है, ठीक है। और ये दिया हुआ आपका रिजेंट पिक्चर्स। हम जो भी पेंट में काम करते हैं तो काम करने के बाद जो हम सेव करते हैं ना, तो यहाँ पे आपको रिजेंट में दिखा देता है। यहाँ पे आपको दस फाइल दिखाएगा, तो आप यहाँ पे दे सकते हैं जो भी है। आपको यहाँ ओपन में जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। जो आप लास्ट में दो तीन फाइलें सेव करते हैं ना, तो आप यहाँ पे ओपन ना जा करके आप यहाँ से तुरंत ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको फाइल का नाम दिखा देगा, ठीक है। तो दस बारह दस फाइलें होती हैं जो आपको यहाँ पे लिस्ट दिखाएगा।
तो ये मैंने आपको बता दिया फाइल के बारे में। चलिए अब हम चलते हैं व्यू में। तो मैं थोड़ा सा यहाँ पे कुछ अंडू कर देता हूँ दोबारा से। अंडू यहाँ पे मैं कोई फाइल ओपन कर लेता हूँ, ठीक है, क्योंकि हम उसके ऊपर यूज करेंगे। मैंने यहाँ पर उसी फाइल को ओपन कर लिया जो अभी हमने काम किया था, ठीक है। ये हमारा ओपन हो गया। अच्छा, ये आपको फाइल समझ में आ गया। अब मैं बताता हूँ व्यू के बारे में, ठीक है। मैंने आपको कल बता दिया था होम टैब पूरा कंप्लीट, जिसको नहीं पता मैंने वीडियो भी शेयर कर दिया था। फाइल मैंने आप लोगों को बता दिया यहाँ पर अभी। और अब हम सीखते हैं व्यू टैब। देखिए इसमें ये हमारा है जूम ग्रुप, यहाँ पे तीन ग्रुप दिए हुए हैं। तो जूम ग्रुप में zoom in, zoom out hundred percent. Zoom in पे क्लिक करोगे तो जूम इन मतलब कि पेज को बड़ा करना, जूम करना। ये देखिए पेज बड़ा जूम हो रहा है। और इसमें जो हमारा ड्राइंग एरिया है ना, इसमें ये दिया है, इसे बोलते हैं स्लाइडर। ये वर्टिकल स्लाइडर है और ये दिया हमारा हॉरिजॉन्टल स्लाइडर। आप पेज को आगे पीछे कर सकते हैं ऐसे जूम करने के बाद, ठीक है। ये हमारा काफ़ी जूम हो गया है। तो ये वर्टिकल स्लाइडर है, ऐसे ऊपर नीचे करना, और ये आपका हो गया लेफ्ट राइट करना। तो ये होता है हॉरिजॉन्टल स्लाइडर और ये होता है हमारा वर्टिकल स्लाइडर। तो ये जूम इन किया हुआ है हमने, जब जूम आउट करना हो तो क्या करेंगे, इस पर क्लिक करते हैं जूम आउट पर, तो ये हमारा छोटा हो गया। जूम इन से बड़ा और जूम आउट से छोटा। कितना भी छोटा कर दो, हंड्रेड परसेंट मतलब एक्चुअल साइज जितना पहले था। तो जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा ये हमारा एक्चुअल साइज आ गया हमारा, ठीक है। चलिए अब मैं बताता हूँ आपको रूलर्स। रूलर्स हमारा बहुत ही अच्छा चीज़ है। ये हमारा होता है एक मार्जिन सेट करने के लिए और किसी चीज़ को मेजरमेंट करना। इसमें हम क्या करते हैं, ड्राइंग करते हैं। तो हमने यहाँ पे जो भी काम किया हुआ है, अगर मैं आपसे पूछूं या कोई मेरे से पूछे कि इस वाले शेप की विड्थ कितनी है, हाइट कितनी है, तो मैंने तो मेजरमेंट तो किया नहीं है, नापा नहीं है इसे। अगर मुझे इसे बताना होगा तो क्या करना पड़ेगा, इसे मुझे मेजरमेंट करना होगा कि इसकी विड्थ कितनी है और हाइट कितनी है। तो अगर हमें कोई मेजरमेंट करके कोई शेप क्रिएट करना हो तो उसके लिए क्या यूज करते हैं हम, यहाँ पे रूलर्स। तो मैं एक यहाँ पे नया पेज ले लेता हूँ, यहाँ पे न्यू पेज ले लिया, ठीक है। और स्क्रीन आप लोगों के पास आ रहा है, हाँ आ रहा है। तो यहाँ पर देखिए मैंने जैसे ही मैं रूलर पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे क्या आएगा, स्केल आ जाएगा। देखिए स्केल आ चुका है यहाँ पर, इसे बोलते हैं रूलर्स। स्केल आ गया। मुझे, मैं चाहता हूँ कि मुझे तीन इंच चौड़ाई और चार इंच लंबाई एक शेप क्रिएट करना है, सर्कल कुछ भी। तो मैं यहाँ पे ऐसा करता हूँ, मैंने यहाँ पे ले लिया रेक्टेंगल ले लिया, ठीक है, रेक्टेंगल। और यहाँ पे आपको जीरो से स्टार्टिंग करना है, यहाँ जीरो से जीरो पॉइंट दिया हुआ है। और ये देखिए यहाँ पे आपको दिखा रहा होगा ऊपर, ऊपर तीन इंची रेड लाइन आपको दिखाई दे रहा होगा, रेड लाइन तीन ले लिया ऊपर से और यहाँ से लिया चार, नीचे भी दे सकते हैं, ठीक है। ये देखिए ये जो रेड है ना यहाँ पर लाइन यहाँ पे आपको दिखाता है इससे, ये हो गया चार, ये हो गया तीन, तो तीन इंच चौड़ाई और चार इंच लंबाई। ये हमारा क्या है, बिल्कुल मेजरमेंट किया हुआ है। तो कोई भी हमसे पूछेगा कि भाई इसकी विड्थ कितनी है, हाइट कितनी है, तो हम बता सकते हैं कि भाई इसकी चौड़ाई कितनी है, तीन इंच, और हाइट इसकी है चार इंच, ठीक है। तो ये जो रूलर्स होता है ये एक मेजरमेंट करने के लिए होता है पेंट में ड्राइंग करते समय।
दोबारा से इसे हाइड करना हो, इसी पे क्लिक करो और यहाँ पर रूलर्स पे ये जो इसको देखिए, इसे बोलते हैं चेक बॉक्स है। ये जो हमारा बॉक्स है इसे हम बोलते हैं चेक बॉक्स। तो जब मैं इस पर क्लिक करूँगा तो हाइड करने के लिए भी इसी पे क्लिक करेंगे और दोबारा शो करने के लिए भी इसी पे क्लिक करेंगे, ठीक है। ये दिया हुआ है ग्रिड लाइंस। मैं इस शेप को हटा देता हूँ, दोबारा से अंडू कर देता हूँ। जब आप ग्रिड लाइन पे क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे ये लाइनें बन के आती है छोटी छोटी, आप देख सकते हैं। तो इसका यूज करके आप एक बढ़िया सा शेप बना सकते हैं, ये बिल्कुल एग्जैक्ट है। तो यहाँ पर जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पर ट्रायंगल लिया और यहाँ से स्टार्ट किया मैंने, देखिए ये देखिए, तो आप यहाँ पर ऐसे बना सकते हैं बराबर बिल्कुल, देखते हैं यहाँ पे इसका ये जो लाइन जा रही है यहाँ पे इसका बेस ये हो गया और ऊपर इसका बेस ये हो गया। तो अगर आप यहाँ पे और भी कोई शेप बनाते हैं इधर, आप चाहते हैं कि इसी के लेवल पे बनाना है, तो आप ये लाइन देख सकते हैं, इस लाइन के सामने सामने आप यहाँ पे ऐसे बना सकते हैं, ये देखिए। तो ये जो हमारी शेप है बिल्कुल ये इसकी जो यहाँ पे देखिए इसका जो बेस है और इसका जो बेस है एकदम बराबर है, टॉप में भी और बॉटम में भी बराबर है। तो हमें यहाँ पे नापने की जरूरत नहीं पड़ेगा, बस यहाँ पे हम सिर्फ क्या करेंगे, इन लाइनों का यूज करेंगे कोई भी शेप बनाने के लिए, ठीक है। तो इसे बोलते हैं ग्रिड लाइन से। दोबारा हाइड करना हो व्यू पे क्लिक करो और दोबारा इसी पे क्लिक कर दो, ये हमारा हाइड हो गया, ठीक है। अगर आप इसका यूज नहीं करोगे तो ये क्या है, शेप हमारा ऊपर नीचे हो सकता है। अब ये एक बराबर है या नहीं हमें पता नहीं चलेगा, हमें यहाँ पे ला के देखना पड़ेगा, ऐसे मेजरमेंट करना पड़ेगा तब पता चलेगा। तो ग्रिड लाइन यूज करेंगे तो कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। ये दिया हुआ है स्टेटस बार, देखिए ये क्या होता है। यहाँ पर आ, ये जो हमारा ड्राइंग एरिया है इसकी विड्थ कितनी है, हाइट कितनी है, यहाँ पे हम नीचे दे सकते हैं। यहाँ पे दिखा रहा है 16.20 इसकी विड्थ है और ये हाइट है। आप यहाँ पे भी दे सकते हैं प्रॉपर्टीज में, जो यहाँ पे है ना 16.20 और 7.3, तो यहाँ पे आपको दिखा रहा है देखिए। तो हम यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे पेज की विड्थ कितनी है, हाइट कितनी है और हम कितने परसेंट पे काम कर रहे हैं। हम कर रहे हैं काम 100% पर, तो इसे बोलते हैं स्टेटस बार। अगर आप यहाँ पे स्टेटस बार पे क्लिक कर देंगे, ये अभी क्लिक किया हुआ है बाय डिफ़ॉल्ट, और दोबारा से इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ तो ये हमारा क्या हो गया, स्टेटस बार यहाँ से हाइड हो गया। दोबारा शो करना हो आप इसी पे क्लिक कर दो, ये हमारा दोबारा से शो हो जाएगा, ठीक है। और ये लिखा हुआ है, ये दिया है फुल स्क्रीन्स, जो भी आप काम करते हैं, जैसे मैं यहाँ पे कोई पेज ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैंने एक ड्राइंग ओपन कर लिया जो हमारा काम किया हुआ था, और स्क्रीन are भी, हाँ स्क्रीन आ रही है बस, ठीक है। तो ये हमने ओपन कर लिया और मैं बता रहा था आपको यहाँ पर फुल स्क्रीन, ठीक है। तो फुल स्क्रीन क्या होता है कि अभी हम काम कर रहे हैं तो ये हमारा टूल्स वगैरह सब कुछ दिखाई दे रहा है, जो हम जितने भी हम यूज करते हैं टूल्स वगैरह हम सबको देख रहे हैं। तो जैसे ही हम फुल स्क्रीन पे क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे हमारे पास कोई भी टूल्स शो नहीं करेगा, सिर्फ हमें क्या दिखा देगा ओनली यहाँ पर जो हमने काम किया हुआ है, ठीक है। तो इसी तरीके से अगर आप कोई भी एक नया पेज लेकर के, जैसे मैंने एक नया पेज ले लिया और जो भी आप यहाँ पे काम करेंगे, मैं यहाँ पे कलर डाल देता हूँ, ये देखिए, और कुछ शेप बना लेता हूँ यहाँ पर इस तरीके से। तो आप यहाँ पर फुल स्क्रीन में देखना हो, यहाँ पे क्लिक कर दो, ये देखिए, तो यहाँ पे कोई भी टूल्स आपको दिखाई नहीं देगा, सिर्फ आपको यहाँ पे आपका ड्राइंग दिखाई देगा जो आपने काम किया हुआ है। तो ये हमारा होता है फुल स्क्रीन। और मैं आपको बता दूं कि देखिए यहाँ पे मैंने आपको स्टार्टिंग बताया था, जब पेंट ओपन किया था ना, तो मैं आपको बताया था कि ये जो ऊपर का एरिया होता है इसे हम बोलते हैं क्विक एक्सेस टूल बार। अब ये होता क्या है, जैसे मैं आपको दिखाता हूँ। मान लीजिए यहाँ पे फाइल के अंदर ये जो हमारा ओपन का जो बटन है हमें बार बार यूज करना पड़ता है, ठीक है। जो ओपन का यूज बटन है हमारा वो ऑप्शन या कोई भी ऐसा ऑप्शन हमें बार बार यूज करना पड़ता है। तो हम क्या करेंगे, मान लीजिए कोई फाइल ओपन करना है तो आपको क्या करना होगा, फाइल पे क्लिक करना होगा पहला स्टेप, फिर आपको ओपन पे क्लिक करना होगा। तो अगर हम इसी बटन को डायरेक्ट हम बाहर लेके आते हैं यहाँ पर, ये होता है बाहर लाने के लिए, ठीक है, क्विक एक्सेस टूल बार, जो भी आपको यहाँ पे लेके आना है इसके अंदर आप लेके आ सकते हैं, ठीक है। तो फाइल पे क्लिक करके तो मैं यहाँ पे देखिए ये जो हमारा ओपन का ओपन का ऑप्शन है हमें कहाँ लाना है, यहाँ लाना है क्विक एक्सेस टूल बार में। तो इस पर राइट क्लिक करके और यहाँ पे जैसे ही आप राइट क्लिक करेंगे ना किसी भी ऑप्शन पर जो भी आपको लेके आना है, तो राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक बटन होगा, ठीक है, add to quick access tool bar. तो मैंने इस पर क्लिक कर दिया। तो अब हमें बार बार यहाँ पे फाइल में क्लिक करने की ज़रूरत नहीं है, ये जो हमारा ओपन का ऑप्शन है यहाँ पे आ चुका है। आपको किसी भी फाइल को ओपन करना है आप डायरेक्ट यहाँ पे क्लिक करिए, ओपन वाला पेज आपका यहाँ पे ओपन हो जाएगा, ये देखिए, ठीक है। तो मैंने आपको बता दिया क्विक एक्सेस टूल बार। और यहाँ पे लाने के बाद आप चाहते हैं मुझे यहाँ से हटाना है तो इसी पे राइट क्लिक करके और यहाँ पे आपको लिखा है इस बार रिमूव करने का options, remove from quick access tool bar, तो ये हमारा रिमूव हो गया, ठीक है। तो चलिए मैंने आपको पेंट के बारे में पूरा बता दिया है, और एक बार मैं पूछ लेता हूँ किसी को कोई डाउट है तो मैं दोबारा बता देता हूँ कल की क्लास में और अभी की क्लास में, ठीक है। तो मैं यहाँ पे जो भी काम किया है आप लोगों को अनम्यूट कर देता हूँ। हेलो
सर एडिट क्या होता है? एडिट थोड़ा फिर से बताइएगा।
एडिट ये वाला इसके लिए बोल,
जी जी। नहीं जो फाइल में था फाइल में फाइल में।
फाइल में कौन सा ऑप्शन,
नीचे वाला सबसे नीचे।
वाला बता दीजिए।
ये एग्जिट,
जी जी एग्जिट।
एग्जिट मतलब बाहर आना, जैसे जो हमने काम किया हुआ ना पेंट के अंदर, तो
हेलो।
जिस पे हम काम कर रहे हैं उससे बाहर आने के लिए,
हाँ ये सेव करने के बाद अगर आपको पेंट को बंद करना हो, पेंट क्लोज करना है, तो या तो हम यहाँ क्लोज बटन पे क्लिक करते हैं या फिर फाइल में क्लिक करके यहाँ पे एग्जिट पे क्लिक करते हैं।
पेंट से बाहर आने,
ठीक है, जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा ना, देखिए, हाँ मैंने इस पर क्लिक किया तो यहाँ पे क्या बोल रहा है कि ये जो आपने काम किया हुआ है क्या आप इसे सेव करना चाहते हैं, तो जैसे ही मैं सेव पे क्लिक
तो हम पेंट से बाहर आ जाएँगे।
हेलो।
कर दूंगा तो ये क्लोज होएगा। अब हम सीखेंगे notepad. तो notepad सीखने से पहले हम notepad के बारे में जानेंगे कि notepad हमारा क्या होता है। ठीक है, कोई भी टॉपिक स्टार्ट करेंगे ना तो उससे पहले हम जानेंगे उसके बारे में, notepad क्या है। ठीक है, तो notepad is a basic text editing program और सॉफ्टवेयर। देखिए notepad हमारा क्या है, एक basic टेक्स्ट है जिसमें हम कीबोर्ड से कुछ भी हमें टाइप करना हो, काम करना हो, आसानी से हम कर सकते हैं। ये हमारा एक प्रोग्राम है और इसे हम सॉफ्टवेयर भी बोलते हैं। और सॉफ्टवेयर किसे कहते हैं मैं आपको बता दूं, ऐसे सॉफ्टवेयर कई टाइप के होते हैं। तो अभी आप सिर्फ इतना समझ जाओ कि सॉफ्टवेयर उसे कहते हैं कंप्यूटर के अंदर जिस चीज़ पे हम काम करते हैं। ऐसे सॉफ्टवेयर हमारा टू टाइप्स का होता है, एक होता है ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर, एक होता है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। तो वो जब मैं आपको कंप्यूटर फंडामेंटल बताऊंगा ना तो उसमें आपको कंप्लीट समझाऊंगा मैं कि सॉफ्टवेयर कितने टाइप के होते हैं, कौन कौन से सॉफ्टवेयर को क्या बोलते हैं। तो आप सिर्फ इतना समझ जाओ कि एक सॉफ्टवेयर के अंदर एक ऑप्शन होता है हमारा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। एक कंप्यूटर के अंदर है जिस चीज़ पे हम काम करते हैं उसे हम क्या बोलते हैं, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। जैसे हमने अभी पेंट पे काम किया वो हमारा एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, और notepad भी क्या हमारा एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। तो मैंने यहाँ पे सिर्फ लिखा है कि notepad is a basic text, basic मतलब कीबोर्ड से कुछ भी इसमें टाइप करना हो, एडिटिंग प्रोग्राम और सॉफ्टवेयर। नोट यहाँ लेता हूँ मैं, you can view और edit text in notepad. Notepad में आप कोई भी टेक्स्ट टाइप करके उसे ओपन भी कर सकते हैं आसानी से, और कुछ भी एडिट करना हो तो आप एडिट भी कर सकते हैं। ठीक है, जैसे कोई भी हमने टेक्स्ट यहाँ पे टाइप किया, इसमें हमें कुछ चेंज करना हो चेंज कर सकते हैं। आ, कभी भी फाइल को सेव करके ओपन करके देखना हो तो ओपन भी कर सकते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ है। आ, उसके बाद notepad extension, extension is dot T X T. देखिए कंप्यूटर में अगर आप काम करते हैं और आपको अगर एक्सटेंशन नहीं पता है तो बहुत सारी चीज़ें आपके पास मिस हो जाती है, क्योंकि कंप्यूटर के अंदर जो भी आप काम करते हैं ना, आपको एक्सटेंशन पता होना चाहिए कि एक्सटेंशन क्या होता है। तो notepad का जो एक्सटेंशन होता है क्या, डॉट टी एक्स टी, और इसका जो फुल फॉर्म होता है टेक्स्ट। ठीक है, तो आपको समझ में आ गया होगा notepad क्या हमारा एक basic text editing program software, जिसमें सिंपल से हम कुछ भी टाइप कर सकते हैं आसानी से, और view can view can you can view और एडिट टेक्स्ट इन notepad. कोई भी टेक्स्ट टाइप करने के बाद उसे ओपन भी कर सकते हैं, उसमें कुछ चेंज करना हो तो चेंज भी कर सकते हैं। notepad का जो एक्सटेंशन होता है डॉट टी एक्स टी, इसका जो फुल फॉर्म होता है टेक्स्ट से। अब देखिए एक्सटेंशन क्या होता है, है ना। मैं आपको बता दूं, जैसे कंप्यूटर में बहुत सारी फाइलें हैं, मैं आपको दिखाता हूं अभी। जैसे ये मेरा डेस्कटॉप है सपोज, ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारी फाइलें हैं यहाँ। यहाँ पे इतनी सारी फाइलें हैं, आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। मैं इसका वॉलपेपर भी चेंज कर देता हूँ, काफ़ी लाइट आ रहा है इसमें तो आपको दिखाई देगा नहीं। हाँ, आप देख, देख रहे हैं आप यहाँ पे इतनी सारी फाइलें हैं। तो इन फाइलों के बीच में अगर मैं आपसे कहूँ कि मुझे बताओ कि notepad की फ़ाइल कौन सी है, ठीक है, पेंट की फ़ाइल कौन सी है, तो आपको ऐसे पता नहीं चलेगा। तो किसी भी फाइल को हमें चेक करना हो कि वो किस किस की किस चीज़ की फ़ाइल है, तो उस फाइल का हम क्या चेक करते हैं, एक्सटेंशन। और कैसे चेक करते हैं, तो मान लीजिए यहाँ पर ये जो फाइल है ये वाली, इसका मुझे एक्सटेंशन चेक करना है, ये किसकी फ़ाइल है। तो क्या करना है, फाइल पे पहले क्लिक करना है, राइट क्लिक करके, ठीक है, इस पर राइट क्लिक करके और नीचे एक ऑप्शन दिया हुआ है प्रॉपर्टीज का, इस पर आपको क्लिक करना होता है। तो यहाँ पे आपको दिखा देगा नीचे टाइप ऑफ फाइल, ये है डॉट एच ई आई सी, ये एक वेब पेज की फाइल है जो इंटरनेट पे ओपन होती है, ठीक है। वैसे ही मान लीजिए ये क्या है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ और राइट क्लिक करके और प्रॉपर्टीज पे क्लिक करता हूँ, तो यहाँ पे आपको देखना होता है टाइप ऑफ फाइल, लास्ट में क्या लिखा हुआ है, डॉट जे पी जी। तो जे पी जी होती है जो एक फ़ोटो होती है हमारी। तो कुछ एक्सटेंशन आपको पता होना चाहिए कि किस एक्सटेंशन से क्या होता है। तो डॉट जे पी जी है तो इसका मतलब क्या है, हमारा एक ये एक फ़ोटो है। इसी तरीके से यहाँ पे ये कुछ फाइल है ये वाली, मैं इस पर क्लिक करता हूँ, राइट क्लिक करता हूँ और नीचे लिखा हुआ है प्रॉपर्टीज, मैंने इस पर क्लिक कर दिया और टाइप ऑफ फाइल में जा करके लास्ट में क्या लिखा हुआ है, डॉट टी एक्स टी, यानी कि ये जो फाइल है हमारी ये notepad की फाइल है। तो हमेशा याद रखना, कंप्यूटर के अंदर किसी भी फाइल को अगर हमें देखना हो तो उसका हम क्या चेक करते हैं, एक्सटेंशन। उससे हमें पता चलता है कि कंप्यूटर वो कंप्यूटर में किस चीज़ की फाइल है। तो याद रखना हमेशा। तो ये जो हमारा notepad है इसका एक्सटेंशन क्या होता है, डॉट टी एक्स टी। तो ऐसे मैं यहाँ पे नीचे स्टेप दे देता हूँ आपको मैं, ठीक है, how to how to, ठीक है, सी एक्सटेंशन एनी फाइल। किसी फाइल का एक्सटेंशन चेक करना तो क्या करेंगे, सबसे पहले क्या करेंगे, सिलेक्ट फाइल, पहले आपको फाइल को सिलेक्ट करना है, आ, उसके बाद फिर राइट क्लिक, राइट क्लिक, फाइल पे राइट क्लिक करना है उसी फाइल पे, और एक ऑप्शन खुलेगा आपका प्रॉपर्टीज का। तो वहाँ पे क्या करेंगे, क्लिक प्रॉपर्टीज, और जैसे ही प्रॉपर्टीज पे क्लिक करेंगे ना तो आपको क्या करना है, see type of file, type of file, type of file कहाँ पे लिखा है वो आपको वहाँ पे देखना पड़ता है, ठीक है। तो जब आप वहाँ पे आप क्लिक देखेंगे तो आपको वहाँ पे दिखा देगा कि वो किस चीज़ की फाइल है। जैसे अगर डॉट टी एस टी लिखा है तो इसका मतलब notepad फाइल है, डॉट जे पी जी लिखा है तो वो हमारी एक फ़ोटो है। जैसे मैं आपको कुछ यहाँ पे कुछ एग्जांपल दे देता हूँ। अगर आ, जैसे यहाँ देता हूँ फाइल एक्सटेंशन, फाइल एक्सटेंशन, ठीक है। जैसे मान लीजिए पेंट, अगर कोई पेंट का हमने काम किया है उसका एक्सटेंशन क्या होता है, तो क्या होता है डॉट पी एन जी, याद रखना। notepad का एक्सटेंशन क्या होता है, तो notepad का आपका होता है डॉट टी एक्स टी, सब में डॉट होता है। अगर हम इसके आगे सीखेंगे वर्डपैड, तो वर्डपैड का एक्सटेंशन क्या होता है, तो वर्डपैड का होता है आपका डॉट आर टी एफ, ठीक है। आर टी एफ का जो फुल फॉर्म होता है रिच टेक्स्ट टेक्स्ट फॉर्मेटिंग। आगे मैं जब आपको वर्डपैड कराऊंगा तो उसमें बताऊंगा रिच टेक्स्ट फॉर्मेटिंग, ठीक है। इसके बाद और भी है, एम एस वर्ड है, एक्सेल है, पावर पॉइंट है, बहुत सारी फाइलें हैं। तो हर जो, जो भी हम सॉफ्टवेयर पे काम करते हैं सबका एक एक्सटेंशन होता है। तो उससे हमें ये पता, तो हम क्या करेंगे, किसी फाइल का एक्सटेंशन चेक करेंगे ना, उससे हमें ये पता चल जाता है कि वो किस चीज़ की फाइल है। तो एक्सटेंशन आपको समझ में आ गया होगा। चलो इसके बाद आप सीखते हैं कि अगर हमें notepad कंप्यूटर में ओपन करेंगे तो कैसे करेंगे। तो यहाँ देता हूँ मैं how to open notepad in computer. थोड़ा सा इंट्रोडक्शन आपको थोड़ा सा स्टार्टिंग में दे देता हूँ ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो, फिर मैं आपको प्रैक्टिकली कराऊंगा इसके ऊपर। तो क्या करेंगे, स्टार्ट बटन पे क्लिक करेंगे हम, उसके बाद ऑल प्रोग्राम पे क्लिक करेंगे, देन एसेसरीज, और उसके बाद फिर notepad. तो ये हो गया हमारा माउस से, ठीक है। ये जो आपको स्टेप मिलेगा किसमें, विंडोज़ सेवन में। अगर आपके पास विंडो टेन है, विंडो टेन, तो आप क्या करेंगे, notepad ओपन करने के लिए आपको स्टार्ट बटन पे क्लिक करना है, ठीक है। क्लिक स्टार्ट बटन, और उसके बाद आपको क्लिक करना है, आ, नहीं, वहाँ पे आपको क्या करना है, टाइप, ठीक है। टाइप क्या टाइप करना है, ओनली notepad, सिर्फ आपको notepad टाइप करना है, उसके बाद आपको इंटर कर देना है। ये स्टेप होता है आ, माउस से ओपन करने का। तो ये आपका विंडो सेवन के लिए है और ये है विंडो टेन के लिए। अगर हमें कीबोर्ड से ओपन करना हो notepad तो कैसे करेंगे, तो एक ऑप्शन होता है हमारा, यहाँ हम लिख देता हूँ मैं शॉर्टकट, ठीक है, ओपन notepad.
तो कैसे करेंगे मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले हम क्या करते हैं, रन ओपन करते हैं। आप लोगों को पता है, मैंने आपको बताया था पिछली क्लास में कि जब भी हम कोई चीज़ शॉर्टकट ओपन करना हो जिसमें हमें काम करना पड़ता है तो उसे हमें रन से ओपन करना पड़ता है। तो क्या करेंगे, रन ओपन करेंगे, जिसके लिए कीबोर्ड से प्रेस करते हैं विंडो की के साथ में आर का बटन, और उसके बाद जब रन ओपन होगा, मैं आपको दिखा देता हूँ, मैंने विंडो की प्रेस किया कीबोर्ड से और आर आर प्रेस किया, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं रन ओपन हो चुका है। रन ओपन का ओपन ओपन होने के बाद notepad ओपन करने के लिए क्या करेंगे, टाइप सिंपल सा आपको notepad ही टाइप करना है। और जैसे पेंट में क्या होता है, पेंट में आपको टाइप करना पड़ता है ms paint, आगे आपको एम एस लगाना पड़ता है, जबकि notepad में ऐसा नहीं है। notepad के लिए आपको क्या करना है, सिर्फ ओनली notepad टाइप करना है और देन उसके बाद आपको इंटर करना होता है। तो ये होता है शॉर्टकट तरीका। आपको ये जब स्टेप यूज करेंगे तो इसमें आपको माउस का जरूरत नहीं पड़ेगा। विंडो की प्रेस करिए, उसके साथ आर, वहाँ पर रन ओपन होगा, notepad टाइप करके और इंटर कर देना है, जैसे मैं आपको दिखाता हूँ। विंडो आर प्रेस किया, बाय डिफ़ॉल्ट मैंने पहले से यहाँ पे notepad टाइप किया हुआ है, ठीक है। अगर नहीं है तो आपको पहले टाइप करना पड़ेगा, उसके बाद यहाँ पे ओके करिए या फिर इंटर करिए। तो मैंने इंटर कर दिया, ये हमारे पास notepad ओपन हो चुका है, ठीक है। तो देखिए notepad के अंदर हमारा जो भी काम होता है वो होता है कीबोर्ड से, हमें यहाँ पर टेक्स्ट पे काम करना पड़ता है। तो पहले मैं आपको बता दूँ कि इसके अंदर हम टेक्स्ट टाइप कैसे करते हैं, ठीक है। मान लीजिए अगर आप कंप्यूटर से आपने notepad ओपन कर लिया और कंप्यूटर से आप कुछ भी यहाँ पर टाइप करते हैं, मैंने यहाँ पर टाइप कर दिया computer is an electronics machine, ठीक है, मैंने एक लाइन टाइप किया। जरा आप इस पर ध्यान देना, ये सारा हमारे स्मॉल में है, ठीक है, सारा किसमें है, स्मॉल में है। तो मुझे चाहता हूँ कि मुझे सारा कैपिटल में चाहिए। यहाँ पे शिवम हैंड दे रहे हैं, शिवम हैंड दे रहे हैं। आ, शिवम मैंने अनम्यूट कर दिया मैंने आपको, आप अपने फ़ोन से कर सकते हैं। हाँ जी शिवम, क्या?
सर स्क्रीन शो नहीं स्क्रीन शो नहीं हो रही।
ओके ओके, हाँ अब ठीक है शिवम, आ रही है स्क्रीन आप? चलिए यहाँ पे क्या आ रहा है चैट में? ओके सर पाउस हो गया था, ओके ओके ठीक है। चलिए यहाँ पे notepad हमने ओपन कर लिया आपके सामने। अब मैं यहाँ पे कोई भी काम करता हूँ, जैसे मैंने यहाँ पे कुछ काम किया, computer is an electronics machine, ठीक है, यहाँ पे मैंने काम किया। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो भी मैंने यहाँ पे काम किया सारा किसमें आ रहा है, स्मॉल में आ रहा है। तो notepad में काम करने से, कोई भी काम करने से पहले हम जानेंगे कि काम होता कैसे है। तो ये सारा किसमें है, स्मॉल में है।
और मैं चाहता हूँ कि मुझे सारा कैपिटल में लिखना है तो क्या करेंगे, और देखिए एक लाइन टाइप करने के बाद अगर आपको नीचे आना हो तो क्या करते हैं, इंटर करते हैं। इंटर से आप मल्टीपल लाइन क्रिएट कर सकते हैं। और अगर मुझे सारा कैपिटल चाहिए होगा ना तो कीबोर्ड में बटन है कैप्स लॉक है, ज़्यादा ध्यान देना, कीबोर्ड में लेफ्ट साइड में एक बटन होता है कैप्स लॉक का, उस पर आपको प्रेस कर देना है, ठीक है। प्रेस करने के बाद अब जो भी आप काम करेंगे सारा हमारा कैपिटल में आएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है, सारा इस कैपिटल में आ रहा है हमारा। अब मैं चाहता हूँ कि मुझे हर वर्ड का पहला अक्षर बड़ा चाहिए सिर्फ। जब मुझे यहाँ पे काम करना है तो मुझे सिर्फ पहला ए, कोई भी नाम टाइप करना है ना, तो क्या करते हैं, ओनली फर्स्ट कैरेक्टर कैपिटल, बाकी सारा स्मॉल में चाहिए। तो उसके लिए क्या करेंगे, तो आपको यहाँ पर दोबारा से कैप्स को ऑफ कर देना है। मुझे अब कैप्स कब यूज करते हैं, जब हमें सारा ही कैपिटल चाहिए होगा। तो अगर अगर किसी भी नाम में अगर फर्स्ट कैरेक्टर कैपिटल चाहिए आपको, तो कीबोर्ड में एक बटन है आपका शिफ्ट की। आज कीबोर्ड में दो दो बार दो साइड में है, एक लेफ्ट साइड में भी शिफ्ट है और राइट में भी शिफ्ट है। तो मैं आपको आगे जब टाइपिंग वगैरह कराऊंगा तो मैं आपको दिखा दूंगा। तो क्या करना है आपको, शिफ्ट के साथ कोई भी बटन प्रेस करना है जो आपको कैपिटल चाहिए। मुझे यहाँ पर टाइप करना है राकेश, तो मैंने शिफ्ट के साथ आर प्रेस किया, कैपिटल में आ गया, और मैं यहाँ पे शिफ्ट छोड़ देता हूँ। अब जो मैं यहाँ पे टाइप करूँगा स्मॉल में आएगा, ठीक है। तो इसी तरीके से आप शिफ्ट, मुझे जब टाइप करना है दीपक है, तो शिफ्ट के साथ प्रेस किया मैंने डी, और यहाँ पे सारा स्मॉल में आएगा उसके बाद, ठीक है। तो आपको एक अगर कैपिटल चाहिए होगा तो क्या करेंगे, शिफ्ट के साथ आपको प्रेस करना पड़ेगा कोई भी कैरेक्टर जो आपका कैपिटल चाहिए, ठीक है। ये समझ में आ गया आपको। तो यहाँ पे मैं कुछ नाम टाइप कर लेता हूँ, सुरेश, मनीष, अरविंद, जय, नेहा, ठीक है। चलिए ये कुछ नाम टाइप कर लिया मैंने। मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे notepad ओपन करने के बाद मैंने आपको तरीका बता दिया कि भाई कैपिटल में अगर हमें सारा स्मॉल में चाहिए तो सिंपल सा टाइप कर सकते हैं, सारा कैपिटल चाहिए तो कैसे करेंगे, और एक वर्ड का कैपिटल में चाहिए तो कैसे करेंगे। और सिंपल सा एक लाइन टाइप करने के बाद, और जब आपको नीचे लाइन में टाइप करना हो तो क्या करते हैं, इंटर, याद रखना। तो यहाँ पर notepad ओपन करने के बाद यहाँ पे हमारे पास पांच चीज़ें हैं, इसे हम बोलते हैं मेनू। यहाँ पे पांच मेनू है मेरे पास, कौन कौन सा है, फाइल, एडिट, फॉर्मेट, व्यू और हेल्प, ठीक है। तो मैं जब यहाँ फाइल पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे इसमें कौन कौन से ऑप्शंस है। पहला है न्यू। न्यू आप लोगों को पता ही है, न्यू मतलब एक नया पेज। हम notepad में कोई भी काम करने के बाद हमें एक नया पेज चाहिए होगा। सेव करने के बाद पहले हमें पहले इसे सेव करना पड़ेगा, ठीक है। और सेव करके हमें एक नया पेज चाहिए तो क्या करते हैं, न्यू। आप लोगों को पता है, मैंने भी बताया था अभी पेंट में, वही सेम ऑप्शन है जो मैंने फाइल पे क्लिक किया था पेंट के अंदर, वही सेम ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है, new, open, save, save as, page setup, print और एग्जिट। तो ये सब आप लोगों को पता है, और जिसको नहीं पता होगा मैं अभी अनम्यूट करूँगा, और जिनको कोई डाउट होगा तो मैं दोबारा इसको बता दूंगा। इसमें एक नया बटन दिया हुआ है न्यू विंडो। ये क्या होता है, देखिए काम करते समय आपको एक और notepad ओपन करना है। जैसे एक notepad तो पहले से ओपन है, आपको अलग से बिना सेव किए हुए एक नया notepad ओपन ओपन करना है आपको। तो इसी में क्लिक करके यहाँ पे क्या लिखा है, न्यू विंडो। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं एक notepad हमारा पहले से ओपन है और यहाँ पे एक notepad दोबारा से ओपन हो चुका है। क्या आपके पास स्क्रीन आ रहा है? हम्म, हम्म, ये देखिए, ये आप देख सकते हैं एक नया notepad ऑटोमेटिक ओपन हो गया और एक notepad पहले से हमारा ओपन है जिस पे हम यहाँ पे काम कर रहे हैं। ठीक है, ये देखिए जिस पे हम काम कर रहे हैं ये हमारा पहले से ओपन है। तो आपको यहाँ पर फाइल समझ में आ गया होगा। हाँ चलिए अनम्यूट कर दिया मैंने आपको, सतीश कुमार।
ये जो आता है एड्रेस अपडेट करने के लिए।
हाँ, एड्रेस अपडेट करने के लिए आधार कार्ड पे।
तो जी जी तो वहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन रहता है तो उसमें से कौन सा ऑप्शन सुनेंगे उसमें मुंशी भी लिखा रहता है बहुत सारा रहता है जैसे स्कूल फोटो तो उसमें कौन सा ऑप्शन मतलब मुखिया के द्वारा हमको करवाना है तो कौन सा सुनेंगे?
नहीं, अभी तो अपॉइंटमेंट बुक हो रहा है ना पहले आधार कार्ड में, जैसे कुछ भी चेंज कराना हो तो।
जी अपॉइंटमेंट तो वही अपॉइंटमेंट के लिए उसमें बहुत सारा दिया जाता है।
अच्छा, मैंने एक वीडियो पूरा बना रखा है कंप्लीट अपॉइंटमेंट कैसे बुक करते हैं आधार कार्ड के लिए, ठीक है। तो मैं अभी कंप्यूटर ग्रुप में दे दूंगा, एक बार आप देख लेना।
जी।
जैसे कभी भी आधार कार्ड में कुछ भी चेंज करवाना होता है तो हमें अपॉइंटमेंट बुक करना पड़ता है, ठीक है।
Okay.
तो अपॉइंटमेंट कैसे बुक करते हैं मैंने पूरा कंप्लीट पूरा प्रोसेस बता रखा है, तो मैं अभी कंप्यूटर ग्रुप में लिंक देता हूँ मैं अभी, तो एक बार चेक कर लेना आप, ठीक है।
Thank you sir.
हाँ चलिए, किसी को डाउट है क्या आज?
Hello sir.
file लगा दूसरी।
हाँ जी
कलर वन कलर टू है ना सर, कलर टू का क्या यूज है?
बिल्कुल, मैं बता देता हूँ तुरंत, एक मिनट, अभी तुरंत बता रहा हूँ। चलिए, आपका आपका क्वेश्चन था कि यहाँ पे दो कलर दिए हुए हैं, एक कलर वन है और कलर टू है, दोनों में डिफरेंस क्या है, ठीक है। तो मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर, ठीक है। आ देखिए, मैं क्लास कराने के बाद जैसे बीच में अगर मैं अनम्यूट करता हूँ तो आप लोग मेरे से क्लास कर रहे हैं, आप लोग का बहुत बहुत thanks, आप मेरे से क्लासेस कर रहे हैं। और बाकी आपको जितने भी क्वेश्चंस होते हैं, जैसे कोई वीडियो आप देखते हैं, मैं सभी वीडियो यूट्यूब पर डाल देता हूँ जो क्लास होती है, और जो भी आप क्लास करते समय देखते हैं मेरे को बताते समय, ठीक है, जो आप समझते हैं, तो कोई भी कोई, कोई भी डाउट होगा है ना, तो आप बेशक मेरे को तुरंत पूछिए मेरे से, मुझे बताने में कोई दिक्कत नहीं है। तो कई लोग ऐसे होते हैं कि जो नहीं पूछते हैं, कोई चीज़ ऑप्शन रह भी रहता है ना तो नहीं पूछते हैं, क्योंकि मैं यहाँ पे computer class पे कराता हूँ ना अपने कंप्यूटर सेंटर पे, खैर अब तो मैंने वहाँ टीचर लगा रखा है, तो मैंने देखा है कि अगर मैं दस बच्चों को पढ़ा रहा हूँ तो उसमें से दो तीन ही बच्चे पूछते हैं, और जिनको कोई डाउट भी होता है ना तो वो बस देखते रहते हैं, पूछते ही नहीं है। तो आपको जो भी डाउट होगा मेरे से हमेशा पूछिए, बेझिझक, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो अभी क्वेश्चन था यहाँ पे इनका कि कलर वन और कलर टू में क्या डिफरेंट है। तो चलिए देखिए, यहाँ पर मैंने एक शेप बनाया और माउस में आपके पास कितने बटन होते हैं, दो, एक लेफ्ट और एक राइट, ठीक है। माउस में कितने बटन आपके, दो, ऐसे एक स्क्रॉलिंग का बटन होता है बीच में, तो मैं उसको छोड़ दे रहा हूँ अभी। लेफ्ट से क्लिक करते हैं, राइट से भी क्लिक करते हैं, तो दो बटन है, लेफ्ट और राइट है। मैंने यहाँ पे कलर टू लिया और मैंने इसमें कलर डाल दिया।
कलर वन में कौन सा हमारा रेड है। ये कलर टू जो होता है ना हमारा, ये बैकग्राउंड कलर होता है। ये जो आप यहाँ पे वाइट देख रहे हैं, ये हमारा क्या है, ये बैकग्राउंड कलर है। तो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे वाइट वाइट है। मैंने इस पर क्लिक किया और मैंने यहाँ पे डाल दिया इसके अंदर जैसे ब्लू कलर, ठीक है। तो देखिए अब मैं यहाँ पे एक शेप बनाता हूँ, बना लिया। तो आप यहाँ पे दोनों कलर का यूज कर सकते हैं। कैसे करेंगे, मैंने यहाँ पे कलर वन में डाल दिया रेड और कलर टू में दे दिया मैंने ब्लू। इस पर चेंज करने के लिए ना आपको पहले इस पर क्लिक करना होगा और फिर यहाँ से आप कलर चेंज कर सकते हैं, जो भी चेंज करना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे कलर टू लेने के बाद ना माउस में क्या है, एक लेफ्ट एक राइट है। तो मैं अगर लेफ्ट प्रेस करूँगा तो क्या होगा, रेड कलर। मुझे ये बैकग्राउंड कलर चाहिए तो कीबोर्ड में माउस में कौन सा प्रेस करना है, राइट कलर। तो राइट से आएगा आपका कलर टू और लेफ्ट क्लिक करने पे आएगा कलर वन, ठीक है। ये देखिए लेफ्ट से कलर वन और राइट से कलर टू, बस ये डिफरेंट है। और याद रखना अगर आप अगर आप कलर टू में अगर ब्लू देते हैं ना, और जब कोई यहाँ पे कुछ मिस्टेक्स होता है तो ज़रा ध्यान देना, अगर आप यहाँ पे इरेज करेंगे, मैं आपको बता दूँ, या अगर आप यहाँ पे इरेज करेंगे ना तो आपका बैकग्राउंड जो होगा ब्लू होगा। ये देखिए बैकग्राउंड आपका ब्लू आएगा। तो ज़्यादातर ध्यान रखना कि आपका अगर पेंट में ड्राइंग कर रहे हैं तो कलर टू में आपका वाइट ही होना चाहिए, ताकि बैकग्राउंड में आपका वाइट आए। ये देखिए, ठीक है। तो आपका उम्मीद है कि आपको क्लियर हो गया होगा इसके बारे में। आपको notepad में काम क्या करना है मैं बता देता हूँ, बाकी मैं कल मैं आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। और मैंने आपको आज बताया है कि notepad में काम करते कैसे हैं। तो काम क्या करना है मैं बता देता हूँ। जैसे एक आपका कोई बुक ओपन करते हैं तो इंडेक्स होता है हमारा, इंडेक्स है ना, उसमें इंडेक्स दिया होता है कि पहला चैप्टर हमारा कौन से पेज पे है, दूसरा चैप्टर कौन से पेज पे है। तो आपको यहाँ पर टाइप करना है basic कंप्यूटर, एक इंडेक्स क्रिएट करना है, ठीक है। यहाँ पे इसको सेंटर करना है, ठीक है। और इंटर करके आपको यहाँ पर टाइप करना है चैप्टर वन, ठीक है, चैप्टर वन। स्पेस देने के बाद यहाँ पे ऐसा करना, आप यहाँ पे टाइप करना M S paint, M S paint type करके और कीबोर्ड से प्रेस करना है डॉट की, ऐसे यहाँ पे एक स्पेस देना, डॉट की, डॉट की प्रेस कर रहा हूँ कीबोर्ड में, डॉट की प्रेस कर रहा हूँ और यहाँ पे वन प्रेस कर दिया कि ms paint हमारा पहले चैप्टर पे है। इंटर करके नीचे आना है, यहाँ पे टाइप करना है आपको notepad, ठीक है। फिर यहाँ पे स्पेस प्रेस करके डॉट की प्रेस करना है और यहाँ पे देना है कि चैप्टर टू हमारा कौन से पे है, notepad मान लेते हैं ये सिक्स नंबर पे है, इंटर करके। तो ये जो basic मैंने आप लोगों को सिलेबस दिया है पूरा बना बना के आपको मेल व्हाट्सअप करना है मुझे, और या फिर आप इसकी जगह आप ये भी कर सकते हैं, ओनली चैप्टर टाइप कर सकते हैं कि चैप्टर वन और यहाँ पर डॉट लगा दिया, कीबोर्ड से डॉट की प्रेस कर, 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 करके रखना है और यहाँ पे वन।
इसके बाद चैप्टर टू, ठीक है, फिर आपको डॉट की प्रेस करना है और यहाँ पे आपको यहाँ देना है लास्ट में कि ये कौन सा चैप्टर पे है, ये है सिक्स नंबर पे। और यहाँ पे ना ये आपको बनाना है कम से कम दस तक, दस चैप्टर। और आपको करना क्या है, बैक में क्लिक करके, ठीक है, बैक साइड में क्लिक करके, और यहाँ पे देखिए राइट में जो स्पेस है और यहाँ पे लेफ्ट में जो स्पेस है, लेफ्ट में कम है राइट में ज़्यादा है, तो यहाँ पे सी से बैक में क्लिक करके कीबोर्ड से प्रेस करना टैब की, ये देखिए टैब की, और यहाँ भी प्रेस करके टैब की, तो आपको इधर का स्पेस और इधर का स्पेस आपको बराबर रखना है बिल्कुल। तो मैंने आपको notepad में काम बता दिया, और पूछ सकते हैं आप।
No doubt sir.
हाँ, notepad में काम समझ में आ गया आपको क्या क्या काम करना है?
Yes sir, all क्लियर.
हाँ, तो ये, हाँ, ये काम करके आपको, आपको मेरे को व्हाट्सअप करना है, ठीक है।
कंप्यूटर जो लिखे हैं उधर कैसे लगाए?
मैंने आपको notepad में काम दे दिया और notepad क्या होता है बता दिया मैंने। तो कल मैं, कल मैं आप लोगों को notepad पूरा अच्छे से समझाऊंगा, पूरा एक स्टेप बाय स्टेप, जितने भी ऑप्शन इसमें दिए हैं ना सबको प्रैक्टिकली मैं आपको करके दिखाऊंगा कल, ठीक है।
सर basic कंप्यूटर जो लिखे हैं इस साइड कैसे लगाए हैं?
Okay sir.
क्या
जो basic कंप्यूटर लिखे हैं उसे इस साइड में कैसे लगाए हैं बीच में?
साइज देखिए, मैं साइज के लिए क्या करना है ना, जैसे यहाँ पे टाइप कर दिया मैंने basic कंप्यूटर, ठीक है, और बीच में लाने के लिए देखिए यहाँ पे स्पेस की प्रेस नहीं करना आपको कभी भी। आपको काम करते समय अगर आपको लॉन्ग स्पेस चाहिए, लॉन्ग स्पेस मुझे इसको यहाँ से यहाँ लाना है, तो बैक में क्लिक करके और कीबोर्ड से प्रेस करना टैब की, टैब, ये देखिए लॉन्ग स्पेस के लिए,
टैब। Yes sir.
ठीक है। मैंने यहाँ पे फोर टाइम प्रेस किया है, यहाँ बीच में आ गया। अगर आप यहाँ पे स्पेस यूज करेंगे तो कम से कम आपको पचास बार टाइप करना पड़ेगा स्पेस, तो ऐसी गलती बिल्कुल मत करना, ठीक है।
ओके।
हाँ, लॉन्ग स्पेस के लिए क्या प्रेस करते हैं, टैब की, तो यहाँ पर टैब की प्रेस कर रहा हूँ, ये देखो, ठीक है। चलो, तो समझ में आ गया आप लोगों को?
जी सर.
हाँ, तो क-, आप मुझे, अ, काम करके और मुझे व्हाट्सअप करना, अगर आज हो आज या कल कर देना, ठीक है।
Okay sir.
तो आज यहीं तक करते हैं, बाकी गुड नाइट, आज के लिए इतना ही।
Only index बनाना है सर?
इंडेक्स पे आना है।
ओके सर, हो जाएगा।
हाँ, ओके, गुड नाइट। को, को, हाँ, कोई डाउट नहीं है ना किसी को कोई भी?
Okay sir, good night. No sir.
हाँ, यहाँ पे कई लोग अनम्यूट रहते हैं, यहाँ पर ये अपने फ़ोन से म्यूट नहीं करते ना, अनम्यूट। चलो ओके, गुड नाइट। और बाकी किसी को डाउट होगा तो मेरे को,
Okay sir, good night.
Good night sir.
मेरे को कॉल कर, हाँ, किसी को कोई डाउट होगा तो मेरे को कॉल कर सकते हैं, मैं कॉल पे बता दूंगा, जो कोई अगर किसी को डाउट होगा तो कुछ भी।
Good night sir.
Okay, good night.